हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप साथियों? मुझे उम्मीद है कि आप स्वस्थ होंगे और अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। साथियों, जैसा कि आपको बता दूं कि आज इस वीडियो में टॉप टेन क्वेश्चन जो कि आपके परीक्षाओं की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है चर्चा करेंगे। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है कि अल्प विराम कौन सा है। इसी प्रकार चार ऑप्शन दिए रहेंगे और चार ऑप्शन में एक को टिक करना होगा। तो अल्प विराम, तो साथियों जैसा कि आपने पढ़ा होगा ये आपका क्या कहलाता है, अल्प विराम कहलाता है, ठीक ना। जैसे क्वेश्चन में कहते हैं कि अल्प विराम दो, तो ये आपका अल्प विराम का मतलब होता है, विराम का मतलब होता है रुकना और अल्प विराम का मतलब होता है क्या, छोटा, मतलब थोड़ा सा रुकना। तो ये आपका चिन्ह हो जाएगा अल्प विराम का, ठीक। दूसरा नंबर क्वेश्चन है जो कि देख सकते हैं यह भी चिन्ह से है। जैसे कह रहा है सुख दुख के बीच लगने वाला यह जो चिन्ह देख रहे होंगे यह चिन्ह क्या कहलाता है, ठीक ना। तो यह जो आपका चिन्ह कहलाता है यह आपका योजक चिन्ह कहलाता है। जैसे कि देख पा रहे होंगे, जब भी आप ये चिन्ह जो देख पा रहे होंगे, ये चिन्ह अगर आपको मिले तो ये योजक चिन्ह होता है, तो आप इसे बना सकते हैं आसानी से। तीसरा क्वेश्चन है वनवासी में कौन सा समास है, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, जो कि आप समास अच्छे से पढ़े होंगे, जो कि आपको पता होगा साथियों जो हमारा कोर्स चल रहा है बिहार Integrated B.Ed का, यह अभी टू नाइन नाइन का ऑफर प्राइस चल रहा है, तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी तरह समास संधि हो, जितने जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हर एक वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो आप इसे चाहते हैं तो आप इसे क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे। तो यह टू नाइन नाइन का कोर्स है, आप चाहे तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें वीडियो कोर्स के साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज भी मिल रही है, तो आप चाहे तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं, बचे हुए समय में अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अब उसके बाद आपका चौथा क्वेश्चन है चौराहा। देखिए लग ही रहा है चौराहा, क्या कर रहा है चौराहा, चौराहा जानते होंगे चौराहा क्या होता है, यह कौन सी समास है, तो यह आपकी द्विगु समास हो जाएगी। मैंने पढ़ाया भी है कि जब भी संख्यावाची हो तो यह हमारा क्या होता है, यह द्विगु समास होता है, ठीक ना। और जैसा कि ये द्वंद्व समास, तो द्वंद्व समास क्या हो जाएगा, ये जो होता है ना दोनों शब्दों के बीच जो ये चिन्ह लगा रहेगा संयोजक चिन्ह, और जो शब्द होगा वो एक दूसरे के विपरीत होगा, ठीक है ना। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, ये द्वंद्व समास हो जाएंगे। और चौराहा की जहाँ तक बात करता हूँ तो ये आपकी संख्यावाची है, जिस शब्द का पहला पद संख्यावाची हो तो आपका द्विगु समास कहलाता है। जैसा कि पांचवा नंबर क्वेश्चन भी है सप्तर्षि, ठीक ना, उसका संधि विच्छेद क्या होगा, सप्तजोड़ ऋषि। आप इसका संधि विच्छेद भी याद रखिएगा, क्या हो जाएगा, सप्तजोड़ क्या हो जाएगा, ऋषि हो जाएगा, तो आप इसे भी याद रख सकते हैं।
सप्तर्षि का क्या होगा? सप्तजोड़ ऋषि भी अगर संधि विच्छेद में पूछे, लेकिन यहाँ पूछ रहा है कि यह कौन सा समास है, तो यह क्या हो जाएगा आपका? यह द्विगु समास हो जाएगा, क्योंकि यहाँ भी संख्या की बात हो रही है। तो इस प्रकार आप वही टॉपिक को पढ़ सकते हैं जो आपके परीक्षाओं में आ रहे हैं। जटिल का कह रहा है विलोम क्या होगा, तो जटिल का क्या हो जाएगा? यह सरल हो जाएगा। इस प्रकार विलोम से दो दो नंबर का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो आपके बेसिक रहते हैं, तो आप इसे भी बना सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी बोली बिहार की नहीं है? भोजपुरी, मगही, जयपुरी या मैथिली। तो ये जो है जयपुरी जो है ना, यह बिहार की बोली नहीं है, भोजपुरी भी है, मगही भी है और मैथिली भी है, ठीक ना। तो ये जो है ये जयपुरी जो है ये नहीं है। उसके बाद सर्वनाम से क्वेश्चन आया, जैसा कि मैंने पहले बताया भी था, सिलेबस में भी दिया हुआ है, सर्वनाम से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इनमें से सर्वनाम है तो वह जो है, क्योंकि संज्ञा के स्थान पर जो प्रयुक्त होने वाले शब्द होते हैं वो आपका सर्वनाम कहलाते हैं। अब मान लीजिए किसी के महात्मा गांधी के बारे में निबंध लिखना है, ठीक, महात्मा गांधी के बारे में निबंध लिखना है, तो बार बार सब कुछ में महात्मा गांधी ये थे, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी, तो उसके जगह पर प्रयोग करने के लिए सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। तो ये इनमें क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे। फिर नौवां क्वेश्चन है, सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? तो साथियों आपको बता दूं कि हिंदी में सर्वनाम के छः भेद होते हैं, तो वहीं से आपके परीक्षाओं में जो है यह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद दसवां नंबर क्वेश्चन है कि जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसके लिए एक विशेष शब्द क्या दिया गया है? तो यह आस्तिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आस्तिक। और जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता है वो क्या हो जाएगा? नास्तिक। तो जो ईश्वर में विश्वास रखता है वो आस्तिक और जो नहीं रखता है वो नास्तिक। साथियों एक बात और बता देना चाहता हूँ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस बात को गौर से सुनिएगा। मान लीजिए आप यहाँ हैं, ठीक, और आपको यहाँ जाना है, ठीक, अगर रास्ता पता हो तो आप डायरेक्ट चले जाएंगे, लेकिन अगर रास्ता नहीं पता हो तो कैसे ऐसे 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 करके ऐसे करके, मान लीजिए दोनों को जाना है, जो इसको रास्ता पता है वो डायरेक्ट चले गए, जिनको नहीं पता है तो ऐसे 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 जाना है। तो उसी प्रकार होता है कि आपके जो बचे हुए समय है, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, वही टॉपिक पढ़ना चाहते हैं जो आपके परीक्षाओं में आए, तो टू नाइन नाइन का यह कोर्स है, आप चाहे तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यह कोर्स जो थी यह सात सौ की कोर्स थी, लेकिन अभी यह ऑफर चल रहे हैं तो इसके आधार पर यह सात सौ अभी नहीं होगी, यह टू नाइन नाइन है। आप इसे चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको वीडियो कोर्स के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल कराया जा रहा है। तो साथियों सोचिए मत, ये जो हमारा कोर्स है यह टू नाइन नाइन अभी ऑफर प्राइस चल रहा है, आप इसे चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर मुझे पढ़ाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगता हो तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और अच्छे से खुश रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाइए। धन्यवाद।